पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
प्रत्यय अमृत को लेकर ये खबर आई कि मुख्य सचिव नहीं बनाए जाने से नाराज थे, छुट्टी पर चले गए थे और उसके बाद उनकी वापसी हो गई है। संजीव हंस को लेकर भी ढेर सारी खबरें हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। देखिए, इस वक्त हम बात करेंगे बिहार के दो बड़े अधिकारियों के बारे में और बड़े अधिकारियों से ज्यादा चर्चित अधिकारियों के बारे में। आईएएस अधिकारी संजीव हंस की बात करेंगे और आईएएस अधिकारी प्रत्यय अमृत की बात करेंगे। प्रत्यय अमृत को लेकर ये खबर आई कि मुख्य सचिव नहीं बनाए जाने से नाराज थे, छुट्टी पर चले गए थे और उसके बाद उनकी वापसी हो गई है। संजीव हंस को लेकर भी ढेर सारी खबरें हैं। हमारे साथ हमारे एडिटर सर हैं, श्रीकांत प्रत्यूष सर हैं। आ, सर, प्रत्यय अमृत से शुरुआत करेंगे। नाराज होकर चले जाने की खबर आई, उसके बाद वापसी हो गई है उनकी।
देखिए, प्रत्यय अमृत तो बिहार के बहुत चर्चित अधिकारी हैं और हमेशा वो महत्वपूर्ण पदों पर रहे हैं। बिजली विभाग के भी एमडी रहे, स्वास्थ्य विभाग के भी प्रधान सचिव हैं और पथ निर्माण विभाग में भी रहे हैं, पुल निर्माण निगम में भी रहे हैं। तो काफी महत्वपूर्ण पदों पर वो हमेशा रहे हैं, महत्वपूर्ण जिम्मेवारी संभालते रहे हैं। और चर्चा ये भी थी कि कई अधिकारियों के नाम की चर्चा थी कि वो चीफ सेक्रेटरी बन सकते हैं, क्योंकि ब्रजेश मेहरोत्रा इकतीस अगस्त को जब सेवानिवृत्त हुए उसके पहले चर्चा चल रही थी, तीन चार नाम चल रहे थे। चैतन्य प्रसाद का नाम चल रहा था सबसे आगे, प्रत्यय अमृत का भी नाम चल रहा था और भी कई आईएएस अधिकारियों का नाम चल रहा था। लेकिन केंद्र सरकार से वापस बुलाकर अमृतलाल मीणा को सरकार ने चीफ सेक्रेटरी बना दिया।
जी।
अमृतलाल मीणा भी काफी चर्चित अधिकारी हैं, अच्छे प्रशासनिक अधिकारी माने जाते हैं और मुख्यमंत्री के साथ वो पहले भी काम कर चुके हैं प्रधान सचिव के तौर पर और कई विभागों के सचिव के तौर पर।
जी।
तो अचानक उनका नाम आया आगे और किसी को भरोसा भी नहीं था कि होंगे, लेकिन हम लोगों ने पहले ही बता दिया था कि बिहार के डीजीपी कौन होंगे और चीफ सेक्रेटरी कब होंगे, नोटिफिकेशन के पहले वही हुआ।
जी। बिल्कुल आपने बताया था। जी।
तो प्रत्यय अमृत छुट्टी पर अचानक चले गए। एप्लीकेशन भी लिखा तो अपने हाथ से लिखा, मतलब होता है ना कि एप्लीकेशन अधिकारी टाइप भेजते हैं या फिर मेल से भेजते हैं, लेकिन वो कितने नाराज होंगे आप सोच लीजिए।
जी। जी। हाँ, उनके आवेश को दर्शाता है।
हाँ, तो आवेश में आए और खट से कलम उठाई और अपना छुट्टी का एप्लीकेशन लिख डाला, चीफ सेक्रेटरी को भेज दिया, मैं तो एक महीने छुट्टी पर चला। तो माना गया कि भाई वो नाराज हो गए हैं, चीफ सेक्रेटरी नहीं बनाए गए तो, और सरकार के सबसे भरोसेमंद दुलारे अधिकारी हैं। एक महीना की छुट्टी बहुत बड़ी छुट्टी होती है, वो भी प्रत्यय अमृत जैसे अधिकारी के लिए। स्वास्थ्य विभाग में भी कोई अधिकारी के बिना तो रहेगा नहीं एक महीना।
जी।
लेकिन अब खबर है कि प्रत्यय अमृत लौट गए हैं और मुख्यमंत्री का जो कार्यक्रम हुआ, जेपी नड्डा का कार्यक्रम हुआ था इंदिरा आयुर्विज्ञान संस्थान में, उस कार्यक्रम में भी वो मौजूद थे, लेकिन अभी तक दफ्तर नहीं संभाला है। लेकिन मानकर चलिए कि सोमवार से वो कामकाज संभाल लेंगे, तो छुट्टी से वापस आ गए हैं, मान गए हैं।
जी, तो बड़ी खबर है। और दूसरी खबर सर संजीव हंस के बारे में है, आपने भी बताया था आ, उनकी पोस्टिंग होने वाली है, संजीव हंस को थोड़ी राहत अब मिलने वाली है, उनकी राह अब थोड़ी आसान होने वाली है। लेकिन सवाल यह भी है, यह माना जा रहा है कि ईडी की ईडी की रडार पर वो जिस तरह से रहे, आ, उसने उनकी मुश्किलों को आसान नहीं होने दिया है अभी तक।
देखिए, संजीव हंस भी चर्चित और बहुत कर्मठ अधिकारी माने जाते हैं, उनका खराब इमेज नहीं रहा है।
जी।
लेकिन ये सवाल है कि आखिर तो कार्रवाई हुई है तो किसी आधार पर ही हुई होगी। वैसे सबसे बड़ा कारण कार्रवाई का माना जा रहा है जो महिला अधिवक्ता ने उनके खिलाफ रेप का मामला दर्ज कराया था, आरजेडी विधायक गुलाब यादव और संजीव हंस के खिलाफ। तो कुल उनके खिलाफ पांच एलिगेशंस हैं, आरोप हैं, जिनमें से एक महिला के साथ बलात्कार का भी है। तो हाई कोर्ट ने महिला से बलात्कार वाले मामले में तो उनको राहत दे दी, उसको गलत ठहरा दिया, तो राहत तो मिली बहुत, और माना जा रहा था कि उनकी पोस्टिंग भी हो जाएगी। लेकिन ईडी की कार्रवाई अभी रुकी नहीं है और कहा जा रहा है कि ईडी ने जो भी उनके ठिकानों पर छापेमारी की थी उसको सबूत दस्तावेज यू को भेजा है यहाँ पर आय से अधिक संपत्ति का मामला चलाने के लिए। लेकिन अब उसमें प्रमाण क्या है, सबूत क्या है, ये देखना होगा। और जो हमारे सूत्र हैं वो बता रहे हैं कि संजीव हंस ने सफाई दी है और कहा है कि जो उन पर आरोप लगाए गए हैं, एक तो महिला से रेप का वो भी गलत है, हाई कोर्ट भी गलत ठहरा चुका है, और दूसरा आरोप ईडी ने जो लगाया है कि कई उनके अनअकाउंटेबल लग्जरी एसेट पकड़े गए थे उनके घर से, पता है ना, पांच लाख दस लाख बीस लाख की घड़ियां पकड़ी गई थी।
जी।
उसमें उन्होंने कहा है कि एक ही घड़ी थी जो अनबॉक्स थी, जो खोला खोली गई थी, बाकी जो भी घड़ियां हैं वो पैक्ड हैं, सील्ड हैं, मतलब उनके जो रिश्तेदारों ने वो घड़ियां दी थी उनको गिफ्ट में, और वो अभी भी पैक्ड है, उसको खोला भी नहीं गया है, तो ये गिफ्ट की घड़ियां हैं, तो ये आप इसको ये नहीं कह सकते कि अनअकाउंटेबल एसेट है, उनका कहना है। और उनका दूसरा है कि उनके घर पर मर्सिडीज बरामद होने की खबर आई थी, ईडी के रेड में मर्सिडीज मिली है, तो उस पर उन्होंने सफाई दी है कि ये मीडिया ट्रायल था, मीडिया ने गलत खबर चलाई, उनके घर कोई मर्सिडीज नहीं मिली है, 2022 मॉडल की एक होंडा सिटी कार मिली है, जो उनके मतलब रिटर्न में देखा दिखाया गया है, डिक्लेयर्ड व्हीकल है, मतलब ऐसा नहीं है कि किसी दूसरे के नाम पर थी या अनडिक्लेयर्ड था, कैश देकर खरीदा गया था, उसको लोन लेकर खरीदा गया है और वो डिक्लेयर्ड एसबीआई से खरीदा गया है और वो कागज है उनके पास। तीसरी तीसरा बड़ा आरोप था कि तीन बीएचके का फ्लैट सेक्टर उन्नीस द्वारिका में उन्होंने दिखाया है ईडी ने कि हमने वो पकड़ा है, लेकिन उनका कहना है कि ये भी डिक्लेयर्ड प्रॉपर्टी है और 2016 में ही इस प्रॉपर्टी को उन्होंने डिक्लेयर कर दिया है कि हमने खरीदा है, तो ये भी अनअकाउंटेबल प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। अपार्टमेंट का जो परचेज है, वाउचर है, लोन है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से, वो सब उन्होंने दिया है। फिर कहा जा रहा है कि उनकी जो रेडेड प्रॉपर्टी थी अमृतसर में एक रेड हुआ था और कहा गया कि एक बंगला मिला है उनका, तो उनका कहना है कि बंगला मेरा है ही नहीं, मेरे पिता का बंगला है और उनके पिता भी एक सिविल सर्वेंट थे, पदाधिकारी ही थे और लोन लेकर उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने ये घर बनाया। उस समय हंस तो नौकरी में भी नहीं थे, मैंने जब ये घर बना उनके पिता ने बनाया और उस समय संजीव हंस नौकरी में भी नहीं थे, तो इनकी इस प्रॉपर्टी को भी जो बताया जा रहा है कि घोटाले के पैसे से बना है, ये गलत है, उन्होंने सफाई दी है। और चंडीगढ़ में भी आपको पता ही है कि संजीव हंस का कोई प्रॉपर्टी नहीं मिला है, उनको वकील के द्वारा कहा गया है कि चंडीगढ़ में मेरा कोई प्रॉपर्टी नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह है कि संजीव हंस की पत्नी के नाम से एक गैस एजेंसी है, गैस स्टेशन है सीएनजी का, वो है पुणे में, ठीक है। तो उसके बारे में भी कहा गया कि उनकी पत्नी गैस एजेंसी चलाती है, करोड़ों की प्रॉपर्टी है, तो उसमें भी उनकी सफाई आई है कि उनकी पत्नी के नाम पर एक गैस एजेंसी है और पूरी प्रक्रिया के तहत अलॉट हुआ है उनकी पत्नी के नाम पर। और महाराष्ट्र जो नेचुरल गैस लिमिटेड कंपनी है पीएसयू, उसने उनकी पत्नी के नाम पर ये दिया है। और जिस लैंड पर उनके पत्नी का गैस एजेंसी है वो उनकी नहीं है, वो गुलाब यादव की है, आरजेडी विधायक। और इसीलिए ईडी ने मान कर चल रही थी ईडी कि उनके साथ बिजनेस भी करते थे, माने बिजनेस वाला व्यवहार और रिलेशन भी था गुलाब यादव से। लेकिन संजीव हंस ने सफाई दी है, उनके वकील का कहना है कि संजीव हंस का कोई कारोबारी संबंध नहीं है गुलाब यादव से। ये जमीन है गुलाब यादव का और उस जमीन को किराए पर उनकी पत्नी ने डेढ़ लाख रुपया महीने पर किराए पर लेकर के अपना सीएनजी स्टेशन बिठाया है। तो कारोबार की बात गलत ठहरा रहे हैं। तो इसी तरह से जो भी आरोप ईडी ने लगाया है, तो संजीव हंस का कहना है कि कोई भी अनअकाउंटेबल प्रॉपर्टी उनके यहाँ बरामद नहीं हुआ है, केवल चालीस पचास हजार कैश बरामद हुआ है। तो ये तो कहीं भी किसी के पास हो सकता है।
तो आखिरी सवाल यह है कि सर, राह आसान होगी या अभी दिक्कत परेशानी बढ़ी रहेगी?
ये तो संजीव हंस के लोगों का तर्क है कि भाई जो भी ईडी ने दिखाया है कि अमृतसर में बंगला मिल गया, महाराष्ट्र में सीएनजी गैस स्टेशन मिल गया, ठीक है ना, उनके पंजाब में बहुत बड़ा बंगला मिल गया, दिल्ली में फ्लैट मिल गया, तो जो भी ईडी ने दिखाया है, जहां जहां ईडी ने रेड किया था, उसको लेकर मीडिया में तो खूब खबर चली, इसमें कोई शक नहीं है। और मीडिया में भी आधी अधूरी खबरें चलती हैं। मतलब इसमें ईडी का क्या दोष है? ईडी ने तो उनके ठिकानों पर रेड किया, जो मिला वो बरामद किया, और ईडी वही सबूत अब यहाँ आर्थिक अपराध इकाई विभाग को देगी। उसी सबूत को जांचने परखने के बाद अब आर्थिक अपराध इकाई तय करेगा कि इन पर आय से अधिक संपत्ति का मामला चलेगा कि नहीं चलेगा।
जी।
तो कार्रवाई तो हुई है ईडी की, तो कोई ना कोई कारण है, क्योंकि कई आईएएस अधिकारियों पर कहा जा रहा था कि ईडी की कार्रवाई हो सकती है, लेकिन अभी तो इन्हीं पर गाज गिरी है।
जी।
और सबसे बड़ा कारण यही था कि ये विवाद में थे उस महिला के कारण, जो अधिवक्ता महिला थी उसने रेप का केस इनके ऊपर, गुलाब यादव के ऊपर किया था, इसलिए तुरंत निशाने पर आ गए ये।
जी। जी। जी।
लेकिन ये कह रहे हैं कि जो भी रेड हुआ उनके पास कोई अनअकाउंटेबल प्रॉपर्टी ईडी के हाथ नहीं लगा है।
जी।
अगर उनके आरोप में दम है, अगर सब कुछ अकाउंटेबल है, तब तो आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का मामला चलेगा नहीं, और जब नहीं चलेगा तो उनकी पोस्टिंग भी हो सकती है।
जी। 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 जी।
अभी वेटिंग फॉर पोस्टिंग में है और मुझे जो सूत्र बता रहे हैं कि अभी तक सरकार ने कोई फैसला उनके बारे में नहीं लिया है और सरकार तब तक फैसला नहीं लेगी जब तक कि ईडी की ओर से कोई क्लियरेंस नहीं मिल जाता है, या आर्थिक अपराध इकाई विभाग के अधिकारी जब तक क्लियरेंस क्लीन चिट नहीं दे देते।
जी। नहीं, जी। क्लीन चिट नहीं मिले। जी, तो देखिए हमारे साथ श्रीकांत प्रत्यूष सर थे और बिहार के दो चर्चित अधिकारियों के बारे में बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां, यूं कहें कि अंदर की जानकारी। इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।